व्यापम फरजिवारे को लेकर CBI की टीम भी विजय बहादुर से पूछतार्च करनी की तयारी कर रही थी दरसल विजय बहादुर सिंग साल 2010 से 2015 तक व्यापम के परिवेक्षक रहे है ऐसे में CBI को कई बिंदूओं पर उनसे पूछतार्च करनी थी लेकिन CBI पूछतार्च से पहले जिस तरह से विजय बहादुर की मौत हुई है उससे ये सवाल भी उठ रहा है कि व्यापम के पूर्व परिवेक्षक की मौत हादसा है या कोई साजश नहीं सुलज रही व्यापम मौत की मिस्ट्री रिटायर्ड अफसर की मौत हादसा या फिर साजश CBI की टीम भी करने वाली थी विजय बहादुर से पूछताच रिटायर्ड अफसर की मौत के बाद उठ रहे कई सवाल रिटायर्ड अफसर की संदिग्द मौत इसलिए भी संदिह के घेरे में आ रही है क्योंकि IFS अफसर विजेभाद दुर सिंग साल 2013 में PCCF के पत से रिटायर हुए थे जिसके बाद उन्हें 2010 से 2013 तक व्यापम का परिवेक्षक पत सौपा गया था ऐसे में CBI की टीम भी उनसे व्यापम के मामले में पूछताच की तेयारी कर रही थी क्या थाए अस्के टीम है आए चे हो दोराद यंप्याद कि में पाद कहुं़र हुर प्या थारी कहुंग से उन्हें उन्हें व्यापम द्वारा आयुजित परीक्षाओं के गोपनिय कारे विजे बहद्दुर सिंग की देख रेक में ही होते थे एक्जाम पेपर कौंतिम रूप देने में थी विजे बहद्दुर की एहम भूमिका व्यापम के परिवेक्षक के तौर पर निभाई एहम जिम्मेदारी गोपनिय कारें में भी थी विजे बहद्दुर की एहम भूमिका एक्जाम पेपर के वितरन का काम भी देखते थे विज जे बहदुर की संदिक्द मौत के पीछे का राज आखिर क्या है? कर दो आखिर के खिर प्रहण के पीछे करीछ आखिर आखिर का राज है सूत्रों की मानी तो व्यापम भाग होटाली की जाच कर रही सीबियाई की टीम ने फरजिवारी की गुथी सुलचाने के लिए विजेब बहद्दूर सिंग से पूचताच करने की तयारी की थी लेकिन इससे पहले ही विजेब बहद्दूर की मौत होना कई सवालों को जन दे रहा है बहरहाल इस संदिग्द मौत के मामले में पूलिस ने अब जाच तो शुरू कर दी है लेकिन इस मौत के पीछे का राज सामने आता है या नहीं ये देखना भी लाजमी होगा